2022 के चुनाव को देखते हुए भाजपा ने कमर कस लिया और 2022 के विधानसभा चुनाव को देखते हुए जिस तरह से भाजपा नए नए कार्यक्रम के माध्यम से कार्यकर्ताओं में उत्साह भरने का काम कर रही है, पहले भाजपा ने जन आशीर्वाद यात्रा के माध्यम से कार्यकर्ताओं को जोश भरने का काम किया था, तो वहीं दूसरी ओर बूथ लेवल पर कार्यकर्ताओं को जागरूक करने के लिए और संगठन को मजबूत करने के लिए ऊधम सिंह नगर के तीन दिवसीय दौरे पे आए हैं भाजपा के राज्यसभा सांसद नरेश बंसल जी। उनसे हम जानेंगे कि क्या रणनीति है भाजपा की 2022 के विधानसभा चुनाव को लेकर और किस तरह से कार्यकर्ताओं को उन्होंने पार्टी की नीति नीतियों के प्रति जानकारी दी है और किस तरह से 2022 का चुनाव भाजपा जीतेगी। भाई साहब, एच एन एन में आपका स्वागत है।
धन्यवाद।
भाई साहब, बूथ लेवल पे कार्यकर्ताओं की आपने मीटिंग ली है, तीन तीन दिवसीय दौरे पे छः विधानसभाओं के लिए आप आए हो, किस तरह से आपने कार्यकर्ताओं को निर्देश दिए हैं, क्या लगता है आपको कार्यकर्ताओं से बात करके?
भारतीय जनता पार्टी की रामनगर में चिंतन बैठक हुई थी, उसमें चुनाव तक का अर्थात फरवरी तक का रोड मैप पार्टी ने तैयार किया था और उसको अप्रूव किया था। उस रोड मैप के आधार पर हम टाइम शेड्यूल बना करके कार्यक्रम हाथ में लेकर के आगे बढ़ रहे हैं। उसी के अंतर्गत सत्तर की सत्तर विधानसभाओं में आठ दस वरिष्ठ कार्यकर्ता निकले हैं। सबने पाँच पाँच छः छः विधानसभाओं में इसी प्रकार की बैठकें ली हैं। उसमें हमारे राष्ट्रीय महामंत्री, राज्यसभा के सदस्य और प्रदेश के प्रभारी श्री दुष्यंत गौतम जी, हमारी राष्ट्रीय उपाध्यक्षा, प्रदेश की सह प्रभारी, लोकसभा की सांसद श्रीमती रेखा वर्मा जी, हमारे प्रदेश के अध्यक्ष आदरणीय मदन कौशिक जी, हमारे महामंत्री संगठन आदरणीय अजय जी और सभी महामंत्री और मैं भी उसमें इस प्रकार से पाँच पाँच छः छः विधानसभा लेकर हम निकले हैं। सभी विधानसभाओं में हमने शक्ति केंद्र संयोजक और उससे ऊपर के कार्यकर्ताओं की बैठक ली है। बहुत ही अच्छा उत्साहजनक समाचार उसमें मिले हैं। सभी शक्ति केंद्र संयोजकों ने अपने अपने शक्ति केंद्रों के अंतर्गत आने वाले बूथों पर बूथों की समिति का सत्यापन कर दिया है। वहाँ पर छः उत्सव हमारे साल में मनाए जाते हैं, उन सबके एक एक प्रभारी नियुक्त कर दिए हैं। मन की बात का प्रभारी नियुक्त कर दिया है, सोशल मीडिया का प्रभारी नियुक्त कर दिया है। इस प्रकार से नीचे तक की सारी व्यवस्था अब हम इससे आगे बढ़ेंगे, जो संगठन के का, काम आएंगे उनको करेंगे और बूथ पर बूथ की जो हमारी वोटर लिस्ट है उसका आकलन करेंगे, उसकी समीक्षा करेंगे, उसका निरीक्षण करेंगे और पन्ना प्रमुखों की रचना की ओर हम आगे बढ़ेंगे। जब परमा पन्ना प्रमुख नियुक्त हो जाएंगे तो उनका एक वृद्ध सम्मेलन हम या तो पूरे प्रदेश का एक या फिर तीन चार भागों में मिला करके अलग अलग उसका पन्ना प्रमुखों का सम्मेलन करेंगे। आगे हमारी एक जन आशीर्वाद यात्रा निकलेगी सभी विधानसभाओं को टच करते हुए। इस प्रकार से हमारा पूरा रोड मैप है। माननीय प्रधानमंत्री जी और अन्य नेताओं की सभाएं भी होंगी, उस रोड मैप पर हम काम कर रहे हैं।
भाई साहब, भाजपा 60 प्लस सीटों की बात कर रही है, जबकि एक निजी न्यूज़ चैनल के सर्वे में भाजपा को 44 से 48 सीटें मिल रही हैं। इसे 60 प्लस में कैसे बदला जाएगा?
भारतीय जनता, ये आपने स्वयं कहा है कि एक निजी सर्वे ने अगस्त के महीने में हमको 48 तक सीटें दी हैं और अभी छः महीने बाकी हैं। भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता तीन सौ पैंसठ दिन जनता के बीच में रहता है। सेवा से संगठन, इस सूत्र को लेकर हम चलते हैं। अभी कोविड में जब सभी दलों के कार्यकर्ता और नेता केवल ट्विटर तक सीमित हो गए, लॉकडाउन में स्वयं लॉक्ड हो गए, तब हमारे कार्यकर्ता ने जान जोखिम में डालकर जनता की सेवा की है। उसके आधार पर काम करते हुए हम आगे बढ़ेंगे। निश्चित रूप से हम साठ का आंकड़ा पार करेंगे।
भाई साहब, क्या आपको लगता है कि 2019 के चुनाव में भाजपा जो है कि 2019 के चुनाव में जो भाजपा ने प्रदर्शन किया था वो 2022 के चुनाव में वही प्रदर्शन दोहरा पाएगी?
देखिए, प्रदर्शन जिस रूप में दोहराया जाना चाहिए उसमें दोहराएगी, क्योंकि लोकसभा के चुनाव के मुद्दे अलग होते हैं, लोकसभा चुनाव अलग ढंग से होता है, विधानसभा चुनाव अलग ढंग से होता है। जितनी पार्टियां विधानसभा में चुनाव लड़ती हैं उतनी लोकसभा में नहीं लड़ती, थोड़ा बहुत विधानसभा में वोटों का विभाजन होता है। लेकिन हमने जो 2017 का हमारा प्रदर्शन था उस प्रदर्शन से बेहतर प्रदर्शन हम 2022 में करेंगे।
भाई साहब, भाजपा कार्यकर्ताओं में कुछ नाराज़गी भी है, उसको लेके किस तरह से नाराज़गी को दूर किया जाएगा?
देखिए, कौन सा परिवार ऐसा नहीं है जिसमें नाराज़गी नहीं होती, और भारतीय जनता पार्टी विश्व का सबसे बड़ा राजनीतिक दल है। लेकिन हमारी सौभाग्य ये है कि हमारे पास इंटरनल मैकेनिज्म इस स्तर का है कि सब कार्यकर्ता हमारे हैं, हम सबके हैं, सबको संवाद की सुविधा है, हर स्तर पर कार्यकर्ता की बात सुनी जाती है और उसका समाधान किया जाता है। इसलिए कोई नाराज़गी हमारे यहाँ चुनाव के समय नहीं रहती।
2022 के चुनाव में भाजपा का मुख्यमंत्री पद का उम्मीदवार कौन होगा?
निश्चित रूप से कोई प्रश्न ही नहीं होना चाहिए। जो उस समय मुख्यमंत्री है उसके नेतृत्व में हम, हम जाएंगे और चुनाव जब हो जाएगा तो विधायक और केंद्रीय नेतृत्व हमारा केंद्रीय पार्लियामेंट्री बोर्ड जो तय करेगा वो मुख्यमंत्री होगा। जाएंगे तो हम इस मुख्यमंत्री के नेतृत्व में चुनाव में।
2022 के चुनाव में क्या मुद्दे होंगे भाजपा के? भाजपा के
भारतीय जनता का मुद्दा है, भारतीय जनता पार्टी का मुद्दा है सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास। साढ़े चार साल की सरकार में और आते आते तक जब पाँच साल हो जाएंगे, हमने केंद्र के सहयोग से डबल इंजन की सरकार ने जो जो विकास के काम किए हैं, चाहे वो ऑल वेदर रोड हो, चाहे वो जल जीवन मिशन हो, चाहे वो जिन गांव में बिजली नहीं पहुंची बिजली पहुंचाना हो, चाहे उज्ज्वला के गैस कनेक्शन हो, जनधन के खाते हों, पाँच लाख रुपए का कैशलेस बीमा हो, कैशलेस इलाज हो, इस प्रकार के सारे विकास के काम जो कभी नहीं हुए पहली बार हुए हैं, उन सब कामों को लेकर हम जनता के बीच में जाएंगे, जनता का आशीर्वाद मांगेंगे और हमें विश्वास है कि जनता अपना भरपूर आशीर्वाद हमें प्रदान करेगी।
हमारे साथ थे भाजपा के वरिष्ठ नेता एवं राज्यसभा सांसद नरेश बंसल जी, जिन्होंने साफ तौर पे कहा कि भाजपा 2022 के चुनाव में 2017 के चुनाव से बेहतर प्रदर्शन कर सत्ता में आएगी। किच्छा से एचएनएन के लिए VED PRAKASH YADAV की रिपोर्ट।